तो चुटो चुटो अज हमें स्टर्ट कर रहे हैं अपनी एकसर्साइज 5.3 क्लास 10 से अर्थमाटिक प्रोग्रेशन एंचर्ट को तो चुटो चुटो चुट, पाइप पॉइंट री का को फॉष्चेन नूंबर वन को देख लेते हैं 5.3 में हमें question number 1 के दर क्या करना है देखे question number 1 में क्या दिए होगा हमें question number 1 के दर 4 पार्ट्स दिए होगा चारो पार्ट्सों को हम सॉल्व करेंगे हमारी sn is equal to n upon 2 bracket में क्या हो जाएगा आपका 2a plus n minus 1 into d ठीक है यह आपकी यूज़ होती है तो यहां से क्या होता है question कुछ हमारा स्काइब से आजाता है कि हमें a p series दे जैसे कौन से दी हुई है हमें first question में लिए है आपको 272 इसी तरीके से आपके यहां कि यहां पर हमें नहीं दी हुई है अब एक एक को अगर हम इसका डी की value हम find out कर भी नहीं है ठीक है मैं आपको बताता हूं कैसे सबसे पहले हैं चलो ठीक हम इसके आगे के टर्म अगर हम हम a2 में से और a1 अगर minus करते हैं तो आपकी value क्या जाते है डी की value हम find out कर लेते हैं ठीक है तो डी क्या हो गया हो जाएगा 22 ठीक है फिर 27 32 फिर 37 और फिर क्या हो जाएगा 42 47 देखें आपके टर्म आएं बिल्कुल एक्जाट 10 टर्म आपके हो स्थी ठीक है अब संब करना है थो क्या करना होगा थो मिदा किसे निकाल सकते हैं एक तुमारा तरीक हो जाएगा कि हम संब करें यानि कि सब्सक्राइब करेंगे तो यह बहुत ही जो है लॉंग तर्म हो जाएगा इसमें आप अगर सोचो यह तो आपको निकालने हो चलो बहुत अच्छी बात है सब्सक्राइब कर दर मेंटन तर्म दिए हुआइं अब जरा देखना हमारे फ़र्ट पार्ट सब्सक्राइब यहां से तर्म कहा हुआए यह टेंट तर्म कहा हूँ एंट बोला हुआ तो आपकी एंट की वैलियों हुए ठीक है तो हम इसे इस टाइप ना करके हम इसे डार्यक्ट फॉर्मुले से ठीक है तो देखिए हमने अब क्या है अब क्या होती है जो फॉस्टर्म होता है अब हम अपने कोश्चन में इसे क्या करते हैं पुट कर देते हैं अब करते हैं और तुट कि है सोट है इसे क्या हो जाकर देखे न हैं याथा अपन टुट क्या है टो इन्टू इक वैल्म गाल फॉस्ट क्या है वह सुटू आपके दो ४्लस है तो प्लस लगा दीजिए अन एन इक क्या है वेल्यू आपके 10-1 इंटू डी की वैल्यू क्या है विल्कुल एकन सिंपल है सीधा साधा हमने क्या करा फॉर्म लेकंदर पुट कर दिया और कुछ भी हमें करने की हिरोतिस में नहीं पड़ी फॉर्मुला अगर आपको आता है अगर आपको आइडेंटिटी आती है तो आपको कोई भी प्रॉलम नहीं होने वाली है ठीक है तो अब क्या होगा देखे आगर मैं इससे खैंसल करता हूं तो फाइब हो जाएगा तैन थी एस टैन इसकल टू क्या हो जाएगी अब यहां से हो जाएगा फाईल तू इंटे तो इसकल टू क्या हो जाएगा फोल यते नतब कर डियर्टा न कीपे आफ से और Digital नानेNतु सब्सक्राइब करते हैं तो हंड्रेड फॉर्टीफाइब क्या मिल जाएगा मैं टू हंड्रेड फॉर्टीफाइब तो आपके इन सभी जो भी आपको अगर इन सब टर्मों को हम टोटल करें तो हमारा अंसर क्या आएगा हमारा अंसर आगा 245 तो समझ आगया अगर समझ आगया हो तो कमेंट जरूर कीज़ेगा ठीक है चलिए नेश्ट पार्ट को करते हैं अब चलिए अपने सेंट पार्ट को देख लेते हैं सेंट पार्ट में आपको क्या लिया हुआ है यहीं पर नोट कर देता हूं यह वैल्यू क्या हो जाएगी एकी ठीक है हमें क्या चाहिए ड की वैल्यू तो दी निकाल जाएगे अब इसपंट जैसे के मैनस प्लस क्या हो जाएगा मैनस हो जाएगा तो यहां से जो d की जो आपकी निकल के आई झाल गी डी की वैङलू क्या यहां से यहां से andau यहने कि सब्सक्रण मूँ और एपए तेम स्पर्सक्रण में हाया यह == इस सब्सक्रण मनें पर एकि ब्रेकिट में टूह की वेल्यू एक है वेल्यूं अगry SCP माइनस के था थी अहां पर कर दीजे हैं और दी थी जिए अगर मैंस प्रॉट्य करता हूं तो 6 ठाँ यांनि कि या हो जागा 6 अच्छा मैंनस मैं अच्छा प्लस देखिए- 16 crec सिक्स आप देखे माइनस करते हैं तो माइनस क्या होता है हमेशा माइनस होता है और चिन वो आता है यह नहीं वह आता जो आपका नमबर बढ़ा होता है तो 74 में से करने हैं, 44 को माइनस करूं तो 30 आएगा, विल्कुल 30 आएगा, अब उनका सम जो थे, आपके अगर 12 तक लेते, तो इनका सम क्या था, माइनस की बने ठीक है आपका सेकंड पार्ट जो भी कमटेक हो गया थर्ड पार्ट पे चलते हैं अब थर्ड पार्ट को भी देख लेते हैं तो देखे आपको थर्ड पार्ट क्या दिया हुआ है लोगे जाए थार्ट पार्ट में वान और कोच्चन का डिखो एक वैली क्या है एक ज्वैली ओके जिरो पॉंट सिक्ष्ट अब हमें चलिए बीक वैली को जाएगा वन पॉइंट सैंवा नस्कै जिरो पॉइंट तो यहां से फाइंड आउट करोगे तो देखें 1.7 में से 0.6 को अगर मैं वाइनस करते हूं तो हमें यहां से क्या मिल जाएगा दी की वैल्यू में जाएगी तो यह क्या हो जाएगी 1.1 ठीक है ना इसलिए हमने बेली की वैली हो गए और हमें यहीं चाहिए इंतरिश में यूस करने के लिए अच्छाइग है तो इन वापाउन डिदेंगे 2 इंटव एक वैली क्या है एकी वेल्व क्या है 0.6 ठीक है फ्लस एन माइनस वन एन की वेल्व क्या है 100 तो क्या हो जाएगा 100 तो यहां से आप देखे 50 हो जाएगा और 0.6 को अगर मैं तू से मुल्टिप्लाइब करता हूं तो यहां से क्या हो जाएगा यहां से आप देखे 50 1.1 प्लस 99 इंटू 1.1 अगर हम यहां से करेंगे तो नाइट एट एट पॉइंट नाइट आप मुल्टिप्लाइब करके चेक कर देगा दोनों को सम करते हैं तो फिफ्टी और दोनों को अगर हम सम करते हैं तो यहां से क्या मिल जाएगा हुद्ट एंट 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 एनगा फिफ्टी की मति अंटेका कर देब तो फिफ्टी इंटो 1.1 इंट एंट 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 एंच highness जाएगा आप沒事 Chris जहाँ जीनि-खर सेटर चेकल लेते हैं मैं पार शेखल लेते हैं। यह चैकलेशन पर कोई क्रॉब्म दो नहीं है। इंटू क्या हो जाएगा 50 तो देखें 0 जाएगा 5 झाल फ़ीड जीरो और 5 यहां से क्या हो जाएगा यह जो आगए 0 तो पांच हजार पांच हजाएगा तो यह देखिए आपका थर्ड पार्ट भी हो गया है अब चलते हैं अपने कोश्चन के फॉर्थ पार्ट को भी देखे लेते हैं कभी कभार जो है जलबाजी में आप डैसी में पगएरा में कुछ प्रॉब्लम ना कर दें आप इक पार अपनी कैपूलेशन को जड़ूर्ड रीचेक करने में कोई बराई नहीं है कभी कभार का होता है एक्जाम में जलबाजी में कड़ेते हैं तो उसकी वजह से आपका आंस जाएक एकी वैल यहां से अजग्डियाहां है अजने में लग सब्सक्राइब हैं और सब्सक्राइब ख़िक है और एन की वैलियू क्या है एन की वैलियू है 11 पुट कर दें है तो देकिया एन एन की वैलिवी क्या है 11 अपान टू च हीक है 2 इंटु क्या है एक वैलु यहनी 1 ऑपान 15 छीक है और प्लेसमें n-1 यानि 11-1 इन्टू डी की वैलिवी क्या है 1 अपान 16 ठीक है यहां से शॉल करते हैं 11 अपान 2 प्लस इनावन इसका चुछ तो यहां से हो जाएगा तो यहां से पॉर्षन को हम क्या करेंगे इस पॉर्षन को हम क्या करेंगे इसे यहां लेके हमें से सब्सक्राइब अब यहां से आपको क्या मिल जाएगा थर्टी हो जाएगा इसका यहां से मिलेगा एलेवन डु एससे किनों को तक यह क्या हो जाएगा लेख से करने सथ भी टाइम यह होघे लेनी 11Кी 13- 곡 इंटू-10 नि के 30 से के साथ जो आपका संभाज आया है पाट नूमर को हो जो गया हो गया सेत्थी सरीघ्रशन इसमेट मिलते हैं तो इसडून से अब स्टार्ट करते हैं अपने बूस्ट नाँब तो कोक्षिट नमबर तू में देख लेए चैनल हुआ है फान्न फान्स दिया होगे यहां और उसका यह है सम्में फाइंड आउट करना तो इसडून नफर से यहां पर एक छोटा सा डिफ्रेंश दिया वह भी आपको बदाता हूं हमें इसके question 2 के तीन पार्ट में हुआ है 7 10 1 by 2 plus 14 और फिर जो है देखिए वहाँ पर क्या था हमें निकालना होता था एंटरम हमें यहां पर निकालना है पर हमें यहां पर last term जो है वह हमें दिया हुआ है last term को क्या denote करते हैं L से denote करते हैं ध्यान दीजिए लाश्ट जो होता है वो क्या होता है आपकी value होती है यहां पर हम देखें यह जो भी आपकी value है यह आपका फॉस्ट टर्म है यहां पर आपको प्लस लगा के जरूर्ड दे रखा यह बिल्कुल इसी तरीके से है यहां तो हम इसे identity कौन सी यूज होगी तो मैं आपको बता दूर्ट हमें इनका सम फाइंड आउट करना है तो हमारी इसके अंदर दो identities यूज होने वाली है दौन कौन सी हैं देखते हैं तो सबसे पर्स्ट जो आपकी यूज होगी वह क्या होगी आपकी कौन से टर्म पे आ रहा है दस में टर्म पे आ रहा है वह हमें सबसे पहले क्या करेंगे अब आगे चलते हैं अब फिर इसके बाद में इसका संका फॉर्मला लगेगा वह क्या लगेगा एस एन इसकल टू एन अपॉर्मला लगता है एन अपॉर्ण टू और फिर क्या होता है फॉर्स टर्म एंड प्लस लास्ट ठीक है सेकंड आपका फॉर्मला लगेगा इसमें यह बादा तो इन दोनों आइडेंटिज को यूज करके हम अपने पोस्टन को सॉल्व करेंगे ठ से देखिए हमें क्या हो जाएगा है क्या हो जाएगा यानि कि क्या हो जाएगा एह टू-1 यह तैन वन वाइट उस से मखर देगा मैंनस क्या है यह से वन प्रणस घिंट करता हूं एक ट्व की मन्टिप्लाइब यह विगा यानिकी क्या हो जागा 21 अपॉन टू माइनस देखिए ल की वैल्यू हमें पता ही एल क्या है आपका लास्ट टर्म क्या है आपका 84 लास्ट टर्म क्या दिया हुआ है तो उन्हें प्लाइब करते हैं तो क्या हो जाएगा 84 एक युझाज़ की वेल्यू है और प्लस P n-1 यहां जो कि मैं find out करना है n-1 n की value find out करना है इंट्थ की value कि 7 X 20 या से 7 टीक है थीचा तो आप देनके जैसा कि हमें जब N की value minus करेंगे तो क्या करेंगे 7 यह दर plus का है जोगा साइट चेंज होने पर माइनस हो जाएगा यह दीक हो जाएगा टो यहापर इसे डाउट नचाम उलेवन तो क्या हो जाएगा 11 इसट वन एनच दाउन-चाम और यहां से च्रॉप्ल तो यहां से आप देखिया आपकी एन की वेल्यू आपको क्या मिलेगी यहां से अब हम यहां से एंड की वेल्यू निकालने के लिए सब्सक्राइब के लिए हमारा से सेटिन एक ल की वेल्यू अपर यहां से 23 छीन की वेल्यू मं पूट कर देते हैं एंड की वेल्यू एक वेल्यू है सेवन क्लस एल की वेलु क्या है यानि कि 84 ठीक है तो देखे विटी अपां टूट्वींती अपांट टू ही रहने दीजे अब अगर 84 हम सेवन को आड्ड कर देंगे हम सेवन को अगर एट एड कर देंगे हम तरह से जोनें यहां से गया यह हमारा हो जाएगा 91 क्या हो जाएगा 91 यानि कि 91 में क्या करना है 23 अपॉन टू इंटू क्या हो जाएगा 91 इससे भाग दें दीजिए और रिमाइंडर में यानि किसे क्या करेंगे मिक्स फ्रेक्शन में इसे चेंज कर देंगे अगर हम इसे मिक्स फ्रेक्शन में चेंज कर दें तो जीतना हो जाएगा 1046 वन बाइटू तो इस तरीके से स्टुएंट्स आपका अंसर जो है वह आपको मिल जाएगा दौनों में से आप कहीं पर भी छोड़ें आपका अंसर बिल्कुल ठीक होगा ठीक है चलते हैं कोस्टन नमबर टू पर इस्टुएंट उमीद करता हम कि आपको कोस्टन नमबर जोड़ें थे हैं एसन की वैली वह हम इधर सॉल चरेंगे और बाधी कोश्टन को इंदर साथ करेंगे ठीक है अब देखें सटीड़ी पार्ट में चलते हैं सबसे पहले है एंट इसकर डू क्या हो जागा एंट की वेल्व फर्टी पोर और प्लस एंड माइनस बाइनस वन इंटुदी की वेल्व क्या है माइनस 2 ठीक है यहां से हमने इसकर यह पूट कर दिया अब मैंनस हो जाएगा तो अब क्या है इसे फॉर्म लेएंगे तो अगर मैंश कर देता हूं देखें, अब आपकाille, Mr. Nh revenue, अब आपका Favorite हम इसका टू N G Cyre, की वेलिव क्या है? थंवर 15 अपॉण 22 करतीजे एक की वेलिव एकी वेलिव मत वेलिव क्या है? धिवर 15 च्छेन अब यहांसे स Eliaskind úm क्या हो जागा? अब देखे थर्टीफोर में टैने करोगे तो कितना हो जाएगा फुर्टीफोर इससे डिवाइट कर जीए तुन्टीटू यानि इन सभी जो भी आपके टर्म जो दे रखें अगर तरस्ता गम जाते हैं यहां से तो जो आपको जो इन सब एलिमेंट्स का जो सम हो जाएगा वह क्या होगा आपका 286 सेकिंड पार्ट भी अपना कोशन नमबर टू का कम्प्लीट थर्ड पार्ट पर चलते हैं कि अधिया है कि अधिशन में क्या दिया हूं है कि क्या है जाता है कौन सी वेल्यू है आप आसान इसे सब्सक्राइब और आपका लास्ट टर्म जो है लास्ट टर्म जो है लगी वेल्यू क्या होगे माइनस के माइनस के फाईव तो मस्नाइक्त हो जाएगा तो लेकिकी वेल्यू क्या हो हगे आपके अपके mr क्रेंए कि ऑफ्ता स्य good उप्र मिल जाएगी मायनुस माइनस हो यह क्या हो जाएगा मैं क्या हुझा तो यहां से तो यहां से सब्सक्राइब हो जाएगी यहां से अगर हम देखते हैं तो यह वेली हो जाएगे सब्सक्राइब हो जाएगी यहां पर मायनस की वैली हो सब्सक्राइब ना दो यानिकी इसकाट टू और एकी वैलीव एक वैलीव क्या है हम मैनस के 5 फ्लस एल की वेलिए ल की वेलिए क्या है 230 यानि 230 ठीक है देखे 76 को हम तूसे डिवाइट करते हैं तो स्टूनेंट क्या हो जाएगा 38 उसे डिवाइट करते हैं तो क्या हो जाएगा 38 यानि था यहांस ऑगर तो सब्यांतिस यानि माइनस के 235 हो गए ठीक है दोग्लों की आप मुंटिप्लाई कर दीजे तो SM की वेल्यू क्या हो जाएगी अगर हम 38 की मुंटिप्लाई कर रहे हैं माइनस के 235 में तो च्ट्ट क्या मिलेगा माइनस के 8930 तो इसका सम क्या जाएगा आपका 8930 तो दिहां दीजे आपको क्या करना है जब हमें एल की वेल्यू दे रखी हो यानि कि आपकी एपी स्रीज का लास्ट ट्रम दे रखा हो तो आपके दो फॉर्मलेस में यूज होंगे समपाइंड आउट करने के लिए ठीक है तो आज की वीडियो में हमने क्या है नेक्स वीडियो में हम आगे की क्यों को सॉल्ब करेंगे तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाई